Hello everyone, welcome to Let's Discover It. This is Arya and today we will discuss about forest fire. Okay, पिछले वीडियो में हम लोगों ने forest fire को कवर की नहीं किया था और हिस्ट्री ऑफ matchstick को भी नहीं किया था। हम लोगों ने इग्निशन टेम्परेचर को कंप्लीट किया था अच्छे से, क्योंकि वो इम्पोर्टेंट था, तभी आप हिस्ट्री ऑफ matchstick और ये समझ पाओगे। तो यहाँ पे forest fire में उतना तो कुछ है नहीं, बस ये है कि जब एक्सट्रीम यानी बहुत ही ज़्यादा तो हीट रहता है हमारे समर में, बहुत ही ज़्यादा जब हीट रहती है तो कुछ सूखे जगह पर जो सूखे ग्रास होते हैं वो कैच कर जाते हैं फायर, ठीक है। ग्रास से वो धीरे धीरे पेड़ों में जाता है और पूरे होल फॉरेस्ट में चला जाता है, यानी पूरे होल फॉरेस्ट में फायर लग जाती है। और ये जो इस टाइम जो फायर लग जाती है बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है इसे कवर करना, क्योंकि फॉरेस्ट छोटा हो तो कवर हम कर सकते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया O2 के प्रेजेंस में कोई भी चीज़ जलती है। तो अगर हम इसे बहुत ही बड़ा फायर, बहुत ही बड़ा जंगल है, बहुत ही जो बहुत ही बोल सकते हैं जैसे पाँच छः किलोमीटर में फैला है, बहुत सा ज़्यादा एक्सट्रीम टेम्परेचर के कारण वहाँ पे आग लग गई, तो उसे तो हमें एक तरह से मेंटेन करना बहुत ही मुश्किल होगा, क्योंकि हम वह उतने बड़े रीजन में ऑक्सीजन को वहाँ से हटा नहीं सकते, और जब तक ऑक्सीजन वहाँ से हम निकालेंगे नहीं तब तक हमारी बर्निंग चलती रहेगी। तो इसलिए इसे डिफ़िकल्ट होता है थोड़ा, इस अगर ये कहीं हो जाता है तो इसे तुरंत बुझाना चाहिए, नहीं तो ये पूरे फॉरेस्ट में अगर फैल जाता है तो दिक्कत हो जाती है। So today we will discuss about, first we will cover this. या इग्निशन टेम्परेचर में यहाँ तक हम लोगों ने कवर किया था पिछले वीडियो में। आज हम लोग इग्निशन टेम्परेचर का एक एक्टिविटी देखते हैं, फिर हम आगे चलेंगे, ठीक है। फिर हम हिस्ट्री ऑफ matchstick देखेंगे। देखिए, आपको एक फिल्टर पेपर का कुछ एक ऐसे रैप बना लेना है, जैसे हम जाते हैं ना कहीं गुपचुप खाने के लिए, तो कुछ ऐसा ही हमें बना के दिया जाता है, इसी में गोलगप्पा आता है, हम खाते हैं, तो कुछ ऐसा ही आपको बना लेना है और एक कैंडल के फ्लेम के पास आपको इसे रखना है। पहले दो, एक काम करो, आप दो बना लो, ठीक है, दो बना लो। ए पहले एक सा, एक लो और कैंडल के फ्लेम के पास रखो उसे, वो बर्निंग करना स्टार्ट कर देगा हमारा फिल्टर पेपर, ठीक है। पहला हो गया, वो फेंक दो। अब दूसरा लो, दूसरे में पानी डाल दो, ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा सा ही डालना है, जितना आपको, आपको दिख रहा है थोड़ा सा ही डालना है। एक से दो एम एल पानी डालो, ठीक है। अब क्या करना है, दो एम एल से ज़्यादा भी डाल सकते हो अगर फिल्टर पेपर बड़ा है तो। अब क्या करना है, कैंडल के फ्लेम के पास ले जाओ। क्या अब आपका फिल्टर पेपर जल रहा है? जी नहीं, अब आपका फिल्टर पेपर नहीं जलेगा, क्योंकि वाटर का इग्निशन टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा होता है और कैंडल वाटर को उसका इग्निशन टेम्परेचर नहीं दे पा रहा है, सो ये नहीं जलेगा। और अगर आप इसे देखोगे यहाँ पे तो ये वार्म हो जाएगा, ये गर्म हो जाएगा, यानी आपको जो पानी होगा इसमें गर्म हो जाएगा। और आप अगर इसे नहीं हटाओगे ना तो क्या होगा पता है, ये धीरे धीरे इसी यानी फिल्टर पेपर में ही बॉईल करना स्टार्ट कर जाएगा।
ओके, यहाँ पे वही चीज़ है। तो बस the heat supply to the paper cup is transfer to water by conduction. ठीक है, जो हीट हम लोगों ने पेपर को सप्लाई किया था वो कंडक्शन के प्रोसेस से वाटर में चला गया। So in the presence of water the ignition temperature of paper is not reach. ठीक है, तो वाटर के प्रेजेंस में जो टेम्परेचर था, अ, पेपर का वो बहुत ही ज़्यादा हो गया था, तो वो रीच नहीं कर पाया, hence it is not burn, इसलिए वो नहीं जला। The substance which have low ignition temperature and can easily catch fire with a flame called inflaming substance. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप 5 टाइम्स रीड करो कि वो सब्सटेंस जिसका लो इग्निशन टेम्परेचर पे वो ईजिली फायर को कैच कर जाता है उसे हम इनफ्लेमिंग सब्सटेंस कहते हैं। एग्जाम्पल है इनफ्लेमिंग सब्सटेंस का, इनफ्लेमेबल सब्सटेंस का एलपीजी, एल्कोहल, पेट्रोल और एटसेट्रा। आप क्या और इनफ्लेमेबल सब्सटेंस के बारे में बता सकते हैं? अगर बता सकते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अब चलिए आगे चलते हैं। अब हिस्ट्री ऑफ matchstick देखें। Matches, history of, of the matchstick is very old. जो हिस्ट्री है matchstick का वो बहुत ही पुरानी है। More than 5000 years ago, यानी आज से 5000 साल पहले, small piece of pine wood dipped in sulphur were used as match in ancient Egypt. ठीक है, पाइन वुड एक तरह का वुड होता है जिसे स्मॉल पीसेस में कट किया जाता था 5000 ईयर्स एगो और उसे सल्फर में डिप करके इजिप्ट में यूज़ किया जाता था। The modern safety matchstick match was develop only about 200 years ago. ठीक है, उस टाइम तो ऐसे कुछ यूज़ किया जाता था, लेकिन आज जो हम लोग matchstick यूज कर रहे हैं ये ज़्यादा नहीं, ये 2 ईयर्स एगो ही डेवलप हुए हैं। A mixture of antimony trisulphide, देखिए क्या क्या मिलाया जाता है एट that time पे ना matchstick में। A mixture of antimony trisulphide, potassium chlorate और वाइट फास्फोरस कुछ ग्लू के साथ और स्टार्च के साथ, स्टार्च जो ग्लू वहाँ पे एक्ट करता था उसके हेड पे लगा दिया जाता था, किसके, सुटेबल वुड यानी पाइन वुड पे या फिर कोई सुटेबल और वुड पे। क्या क्या antimony trisulphide, potassium chlorate and white phosphorus को अप्लाई कर दिया जाता था वो लकड़ी के हेड पे। When struck, और जब वो किसी रफ सरफेस के अगेंस्ट से स्ट्रक करती थी तब वो बर्न कर जाती थी। मैं आपको बता दूँ कि फाइ-, वाइट फास्फोरस का इग्निशन टेम्परेचर बहुत ही कम होता है, थोड़ी सी हीट में वो आग पकड़ जाता है। और white phosphorus got ignition due to heat of friction. जैसा कि हमने देखा कि potassium chlorate, uh, potassium chlorate, white phosphorus और ट्राइसल्फाइड, एंटम, एंटीमनी ट्राइसल्फाइड हम ऐड करते हैं तो वाइट फास्फोरस भी ऐड कर रहे हैं और इसका इग्निशन टेम्परेचर बहुत ही कम होता है। जो हम जब इसे एक, एक बोल सकते हैं, जब हम इसे रफ सरफेस के अगेंस्ट से, अ, स्ट्रिक करते हैं तब इसे फ्रिक्शन से हीट मिल जाता है, जिससे ये बर्निंग के कैपेबल हो जाता है।
ओके, आज के दिनों में ना however white phosphorus prove to be dangerous for the worker involve in the manufacturing of match and for the users. तो जो वाइट फास्फोरस है ना, वाइट फास्फोरस ये बहुत ही डेंजरस होता है। जहाँ ये बनता है ना फैक्ट्री वगैरह में, तो वहाँ पे जो लोग काम करते हैं उनके लिए और जो इसे यूज़ करते हैं उनके लिए। तो आज के दिनों में ना सेफ्टी matchstick जो बनी है ना, वो बस एंटीमनी ट्राइसल्फाइड पोटेशियम क्लोरेट, ठीक है, पोटेशियम क्लोरेट से बनी हुई है। क्या किस किस से बनी है? आज जो हम लोग matchstick यूज़ करते हैं उसमें बस एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट होता है। और जो किनारे में हमारा एक रहता है ना, वो एक लाल कलर का स्ट्रिप, वो क्या होता है, उसमें लिटिल रेड फास्फोरस को अप्लाई कर दिया जाता है, जो बहुत ही मीन्स लेस डेंजरस होता है, बहुत ही कम डेंजरस होता है। जब एंटीमनी ट्राइसल्फाइड और पोटेशियम क्लोरेट का मिक्सचर जो हमारा वो था रफ सरफेस यानी लेस डेंजरस तो जो हाँ रेड फास्फोरस के अगेंस्ट रब करता है, तो जो कुछ रेड फास्फोरस होते हैं वो वाइट फास्फोरस में कन्वर्ट हो जाते हैं और हमारे पास क्या आ जाता है, हमारे पास आग पकड़ जाता है उस matchstick में और हम उसे चूल्हा वगैरह जला लेते हैं, ठीक है। The immediately react phosphorus, sorry, they immediately react with potassium chlorate in the matchstick head to produce enough heat or ignite antimony trisulfide and start the combustion. ठीक है, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, तुरंत से जो matchstick होता है, जो, जो हम लोगों ने अप्लाई किया था matchstick के हेड पे क्लोरेट, पोटेशियम क्लोरेट, वो तुरंत यानी इग्नाइट हो जाता है और एंटीमनी ट्राइसल्फाइड कंबशन में हेल्प करता है, तुरंत आग पकड़ जाता है। ये दोनों का मिक्सचर जैसे ही रब करता है, रेड फास्फोरस वाइट फास्फोरस में कन्वर्ट हो जाता है और आग जल जाता है। ओके, अब मिलते हैं अगले वीडियो में। अगले वीडियो में क्या देखेंगे मैं आपको बता दूं। अगले वीडियो में how do we control fire, कैसे हम लोग कंट्रोल करते हैं फायर को और क्यों करते हैं, इसके बारे में देखेंगे। फायर एक्सटिंग्विश के बारे में देखेंगे, टाइप ऑफ कंबशन, फ्लेम, बहुत सारी चीज़ें अभी बाकी हैं, तो सारी चीज़ों को हम देखेंगे अगले वीडियो में। From this side Arya, thank you.